कार्यक्रम ना प्रायोजर्ट Mother Teresa Memorial School Admissions Open from Preschool to Standard A नमस्का दर्श्रम गुदर अधी दी मा फरी एक वर आपनू स्वागाच अधी दी लेवो कार्यक्रम की जे कार्यक्रम मा विशिष्ट व्यक्तितों साथ आपनी मुलागात कारे वेचे अने वातों करिये छे अंत्रक दर्श्रम गुदर आजे आपनी साथ एक वागेश्ट छला किटलाई समय थी वागेश्ट नी शोदमा आता कदाच आप पन आतान हूं पन आतो के जिमने जोईने जाम मन प्रफूल लीते थाई जाए स्क्रीन पर जुए जारे बाट अब्यस से के कदाच तेमना बूलवा थी अथवा तो तेमने एक्स्प्रेसन सीने माई जारे सटाक दीने बेग्राउंड म्यूजिक आवे चे तेरे बद्धाज लोको ना चेहरा पर खू जाए तक बहुत देर तक लोगों के दिमाग में बैठ जाते हैं जैसे कि गबर भी आद तक भूले नहीं है रहा आप जाए कहीं एसी माय कि बेटा सोजा नहीं तो गबर आ जाएगा तो गुल गुले यह नाम सीलेक्शन जो हुआ था तो पहले से आपको मालूम था आपने क गुल गुले करो वट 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 वस नाम के पीछे क्या राज यह नाम के पीछे में क्रेडिट लेना तो चाहूं कि मैंने कुछ इसके बारे में सोचा लेकिन मैंने इसके बारे में नहीं सोचा है नाम के बारे में यह जो शो की शुरुवात थी उसमें जो कारेक्टर ल ये घुल गुल होँ everything कर दो और लुझे मैं मुलायम सिंग घुल गुले-म मुलायम सौफ्ट और लम प्यार . क्योंकि एक एक सफेक करतेजिक वाता तन ayam कि सफर की बात करें कॉलेज से ही आपको इंटरेस्ट था तभी किसी ने रेकगनाइज किया किया रहे यह यह रागवेंदर तो यार चल पड़ेगी इसकी दो तो क्या हुआ था वहा था कॉलेज में भी क्या ऐसे मस्ती खोर मस्ती करते रहते मजा करते दोस्तों के साथ मुझे एक्टिंग का कीड़ा कहिए यह जो भी कहिए मैं अपने कॉलेज में भी इंटर कॉलेज अक्टिविटीज बहुत एक्टिवली पार्टिसिपेट करता था कॉंसी कॉलेज थी मुंबे की मैं नर्सी मुझी कॉलेज है और काफी आमिर खान परेश रावल यह सब इस कॉलेज अब पर तो में इस क्साम गई करता देख इन्टर कोपिशिंज में भुए बड़े अच्छे लेविल के प्लेज होते थे तो एक मक्रंदेश पांडे को राइटर है उन्होंने प्लेज लिखे थे अमारे लिए महेंद्र जोशी नाम के एक दिरेक्टर ते जो अब नहीं रह मेरा प्रोफेशनल जीवन भी वहीं से शुरू हुआ यू सेट सर्मन जोशी आपने ऐसे ऐसे अच्छे अच्छे नाम दिये विवेक औरोई सर्मन जोशी यह सब यहां से इवन तलप दे इसबां कर दो सफल घावार कॉपा की कभी-कभी एसा होता की क्या मैं यहां तक क्या क्या हद controllers ? सक्षेजिस आपी यह यह उन्हप्र पूर फिल्म इंडेस्ट्रीज. Wasn't that a movie? यह तो आप आगे देखें और गहें के मैं पीछे क्यूं रह गया या फिर आप पीछे वालों को देखें और खुश होएं कि यार मैं इतना तक तो आ गया यह तो एक देखने का नजरिया है आपने काम से खुश हो तो मैं खुश हो अब वो काम किन लोगों को अच्छा लगा किन को अच्छा नहीं लगा किसी ने उसको अप्रिशेट करके उसे आगे बढ़ाया नहीं बढ़ाया अब जैसे मैं एक नाटक करता हूं मैं स्टेज पे करता हूं स्टेज पे नाटक करने में कितने लोग देखते हैं 600 लोग जो सामने बैटे हैं वही देखेंगे या पिर मैं टीवी पे काम करता हूं तो हजारों लाखों लोग देख रहे हैं, फिल्म करता हूं, तो करोडों लोग देख रहे हैं, तो मीडियम अलग है, पर मैं क्या अपने नाटक वाले काम से खूश हूँ, जो किया क्या मैं उससे खूश हूँ, मैं उससे खूश हूँ, तो I am happy with my life, मैं ये compare करके, वो तो फिल फिल्म के मीडियम में चला गया है, वो वाला मीडियम, ये वाला मीडियम, मुझे I am an actor and I like doing my job in whatever medium I am doing it in and I feel happy and satisfied for myself. Now satisfactory point, सबसे ज्यादा, अलग-अलग serials भी किये, फिल्मों में भी आपने काम किये, सबसे ज्यादा satisfaction, खुद रागवेदर जी को लगाओ कि यार मजा आ गया काम करने में, even see at present you are working with FIR, बहुत ही हीट, इतने सालों से unbitten, लोग वेट करते हैं कि कब टाइम हो, चालू हो और हम हजी के फवारे छूटे हमारे मुसरे, थपड़ पड़े, थपड़ पड़े, लेकिन सबसे ज्यादा उसमें दो-चार इंसिडेंट ऐसे होंगे, जिसमें कई मजा हो, यार यह तो कभी जिनकी पर खुरूंगा नहीं है, ऐसे FIR में ही काफी incidents हुए हैं, जहां पर मतलब एक ज प्यार भी बहुत होता है, कभी एक दूसरे के लिए, तो कुछ episodes हम शूट कर रहे हैं, जिसके अंदर, मतलब एक episode किया था, जिसमें कोई घुलगुले को kidnap कर लेता है, और चौटाला अपनी जान पर खेल कर उसे बचा रही है, चौटाला कोई गोली चला रहे है, और जिसके अंदर चौटाला गुस्सा हो गई, और थपड नहीं मारने वाली है, तो गुलगुले की हालत खराब के अब लाइफ में क्या होगा, आप लाइफ खतम हो गई, और फिर तडपने लगता है, पहले बात तो एक बार गुस्से में कहा है, ठीक है, नहीं मारेगी खाने के लिए, तो ये अपने आप में एक फणी इंसिडेंट लगता है, लेकिन बहुत ही प्यारा है, जब आप उसको देखो तो ऐसा लगता है, कि यार ये कैसा रिलेशिंशिप है, और इतना इतना लंबा स्पैन, बात करेंगे थपड की एक छोटे से ब्रेक के बाद, अ पढ़नी रस्प्रदवातों करीशो, विरामाद फरियेक आपनू कारेकरम अती थीमा, किको जी, थपड की बात, जब भी एपीसोड आता है, लोग लोग चाहते कि कब पढ़े, कब पढ़े, सही में क्या कभी हुआ है, क्योंकि एक्ट करने में सही में पढ़ गई हो ऐसा मैं कहूंगा कि 700 एपिसोड में, अगर 6-7 थपड भी पर एपिसोड के आप काउंट करें तो 5,000 थपड होंगे, लेकिन ये में क्रेडिट देना चाहूंगा कविता कौशिक को, जो के एक बहुत ही बहतरीन कलाकार है, और इतनी सफाई से उन्होंने मुझे थपड मारे हैं, और इतने मतलब इतने प्रिसिशन और इतने करेक्ट टाइमिंग के साथ मारे हैं, कभी भी लगा नहीं, आवाज आई है, लेकिन छुआ नहीं है, और मतलब वो कमाल का टाइमिंग हम 6 साल से मैनेज कर रहे हैं, और आगे भी करते रहेंगे. बात करें, भागो के के आया, that is again, again, बहुत फ्रेंकली, अगर मैं खुद का अपना ओपिनियन दू, वीवर के बियाफ पे, that was an excellent scripted story, बहुत ही बढ़िया था, और मेरे हिसाब से corporate company में काम करने वाला हर एक बंदा, उसके अंदर अपना बहुत दूंटता था, हाँ, हाँ, वो, और मैं very frankly, I am amazed कि आप भी मुझे इस शो के बारे में बात कर रहे हैं, क्योंकि ये शो, जैसे आज हम 700 episodes की बात कर रहे हैं, फायर की, उस शो ने 13 episodes किये, 13, सिरफ 13, पर आज भी Facebook पे और यहां वहां, लोग मुझे मिलते हैं, और अरे यार, भागो के क्या, बाला, अपको याद कैसे है, यार, गिंती के 13 episodes बनेते हैं, बागो के किया है, कि आपको इतना अभी तक memory है उस योगी, क्योंकि वो character इतना अजीब था, और मुझे करते को इपी बड़ा अजीब लगता था, कि मैं सच मुच, मतलब ऐसा इतना self-obsessed आदमी, कुछ भी जोग बुलता है, और उमीद करता है, कि लोग घसेंगे, तुमको एक ऐसी कुरसी पर बैठा दिया गया है, जहां बाकियों का जॉब है, कि वो तुमारे को appreciate करें, और वो खुद अपने आप से इतना खुश है, मतलब I really enjoyed that character, and मैं ये भी करना चाहूँगा, कि Amit Aryan, जो मेरे F.I. और वो एक मतलब कहां से, मतलब एक दूसरे शो में एक छोटा हिस्सा हुआ करता था, के-क का, वो के-क कारेक्टर इतना अच्छा लगने लगा, कि हम फिर चैनल ने, सब टीवी ने ही decide कि उसका एक प्रॉपर शो बनाए, तो this is one of the weirdest, क्या हुआ कि suddenly, मतलब बाल मृत्ती हो वो जोग प्रॉपर दिन, यह कोई बात है, और कुछ लोगों को इतना फ़नी लगता है, तो KKK साथ भी यही था, मुझे कुछ लोग ऐसे भी मिलें जो, अरे यह मतलब यहाँ, हाती चीटी के जोक सुनाता है पूरा दिन, यह कोई बात है, और कुछ लोगों जोग जोगता तो इस बीच में शायद लव करने वाले तो बहुत प्यार करते हैं, बट समभाव, एक टाइमिंग भी गलत था, जब वो शो आया, तब टीयार पीज यह, फिर मिला जुला के जो भी हुआ, बट इस ब्रिलियन कारेक्टर रागमदरी, आपने बताया कि कॉमेडी क्योंकि इ एरिया में आपने बहुत सारा काम किया, यह कुई चीज कॉमेडी मतलब इस नौट इजी टास्क, शायद गलिसरिन डाल के दो आंसू बहा देना, चेहरा थोड़ा अपना खुद का नमी वाला बना के लोगों को नमी के महौल में ढाल देना, यह सब ठीक है, कॉमेडी इस व प्रकास डालके कि कॉमेडी कितना टॉफ है, देखिए, यह वापस बात वहीं आ जाती है, जो मैंने पहले गहा, कि यह एक लाइफ को जीने का तरीका है, यह लाइफ स्टाइल की बात है, मैं जिस तरह पला बड़ा हूं, या जिस तरह मतलब के हम छोटी-छोटी चीज में क हर लाइफ के हर, मतलब कोई sad moment में भी एक funny moment निकाला जा सकता है, तो यह देखने का तरीका है, मैं हमेशा से खुश और happy life जीने की कोशिश की है, कहर उंच नीच सब की life में आती है, मेरी life में भी आई है, पर वो ही है, कि यह चीज़े माइने नहीं रखती है, मतलब you have to be a happy person No, my basic question is, कितना tough है कोई ऐसा comedy role करना है? मतलब एक वक्त के साथ, it is a tough act, but it is a very very fun act also, if you start taking it in fun Okay fine, now, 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 एक broad way में देखे, हिंदुस्तान की TV इंडस्टी बहुत ग्रोगर चुकी है, बहुत सारे एक्सपरिमेंट हुए है, what do you feel, अभी भी हमारी TV इंडस्टी में क्या कमी, क्या क्या खलती है? नहीं, I am sorry, लेकिन यह सवाल का चवाप तो exactly मेरे पास नहीं है कि कमी किस चीज की है, there is, बहुत लोग ब्लेम करते हैं कि इस प्रकार के शोज नहीं होने चाहिए, उस प्रकार के नहीं होने चाहिए, तो इस प्रकार के कुछ-कुछ नए शोज आए भी हैं, जो के, I have seen a few of those Sony के ही शोज हैं, जैसे सब TV के शोज हैं, आप बाकी के शोज भी देखी, F.I.R को छोड़के, तो लापता गंज, मतलब a slice of life के शोज हैं, हम एकदम comedy बनाने की भी मतलब के एकदम हर मोमेंट पे, लेकिन एक जिंदगी जो जी रहे हैं लोग, एक लापता ग इस तरीके के शोज जैसे सब TV बनाता है, उस प्रकार के शोज और बनने चाहिए, slice of life लेकर आईए आप, एक असलियत लेकर आईए, बहुत ही बनावती और नकली ना लगें और एक असलियत लेकर आए शोज में, तो उस प्रकार का ट्रेंड अप शुरू तो हो गया है, और बहुत लाइव शोज देखता था, जॉनी लीवर के, उनके जो बॉम्बे में लाइव परफॉमेंस होती थी, तो हॉल में जाके शोज देखता था, और मैंने शुरूआत ही उनके आईटम को कॉपी करके की, मिमिकरी के आईटम, वो जो करते थे, वो सेम चीज, फिर वो टे आपके उस वक्त जब शुरूआती तोर में आपके आईटल रहे थे, अब बादे करेंगे अगेन एक वक्त हुए चोटे से परेका, दर्शक विदरो, विरामबाद अंतिम तबग का मा, राघ्वेंद्र जी, स्वरी, गुल-गुल जी साधेनी बात हुँआ, विरामबाद वस्वागे शाबनू कारेकरम अती थी, मा, कीकु जी, ये कीकु नाम सुनके थोड़ा ओड लगता है, क्योंकि नॉर्मली कभी भी बच्चा पेदा होता है, तो लोग पहला काम ये करते हैं, सला देने का, जब भी मिलने जाते हैं, नाम तो मैं ढूंड के आऊंगा, और सब की अनुभव अगर देखे, गूगल में बच्चो के नए नाम डाले तो पांसो वेबसाइट मिल जाएगी आपको, जिसमें पांच लाख नाम होते हैं, लेकिन एक भी नाम आतक कीकु सुना नहीं है, पांच लाख नामों में आपने कीकु नहीं सुना, कीकु वैसे मेरा अस अधरने में शारदा, रागवेंद्र शारदा, मैं जब स्कूल में था तो बड़ी प्रोब्लम होती थी कि लोगों को मेरा नाम बड़ा लंबा लगता था दोस्तों को, तो बोले रागवेंद्र कौन लेगा बहुत लंबा नाम है, तो मुझे शारदा बुलाते थे तो अब अचानक से एक औरत का नाम हो गया था मेरा सब शारदा यह शारदा और शारदा मैं आज यह क्या है यह कह रहा? तो मैं अप बानाम को काट यह रागवेंद्र कर ओने लगे तो अब मैं ने का कि चलो ठीक है, मेरा घर का एक नाम था जो मेरी दादी ने मुझे दिया था तो मैंने college college में इंटर किया तो मैंने सबसे कहना शुरू कर दिया के भाई मेरा नाम कीकु है तो मैं अपने आपको रागवेंदर की तरह इंटर्डूस करना ही छोड़ दिया और अब प्रोफेशनली भी मैं कीकु नाम इस्तमाल करता हूं ज़्ट बिकॉस मैं हर जना मुझे शारदा शारदा नाम पुकारे इसलिए इसलिए यह बटश श्वीट क्यूट शॉट नेम अच्छा है मुझे अप तो अच्छा लग मिला एक इसलिए अपने बताए कि दादी मा आपको यह नाम से पुकार दी थी फैमिली की बात करे दो क् बच्छे पाप बिजनेसमैं बच्चों की बात करे क्या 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 कभी साथ में बैटके सीडियल देख देगा सवालात है सवालात तो कुछ नहांते उनका सबसे बड़ा जो के मुझे उनको जब बताना पड़ा कि यह सब नकली है मतलब उनको लगने लगा एक टाइम पर ज चोटा चार साल का है तो जब से वो हैं तब से वो सीरियल देख रहे हैं फायर उनको लगा कि यह थपड मारना तो एक नॉर्मल चीज है यह एक अक्टिविटी है जो लाइफ की होती है लोगों को करना चाहिए वो यह यह मान के उनके के पापा को मारा जाता है यह है मतलब तो कि अरे यह तो आंटी टची नहीं कर रही है आपको यह क्या है मुझा वेटा ऐसे ही होता है कोई असली में नहीं मारता है तो समझा समझू के अब वो इस बात को समझ गए है वरना दे इंजॉय दशो दे लव इट बहटते हैं साथ में देखते हैं कि को यह यह सीधा सवाल आपने बताया कि बच्चे देखते थे साथ साल वाला जिसने सबसे ज्यादा समझ दारीश इस शो को देखा होगा जिसको लगा कि यार थपड़ तो इस नॉर्मल मारा जाता है और अगर पापा को तो क्या सीरियल्स की सुसाइटी पैसर कितनी पढ़ दिया तो पढ़ती है उसका आप कुछ अब वही तो मैं के चिल्डरिन की व्यूइंग एक लिमिट रखनी चाहिए जो मैं आपने बच्चों के साथ रखता हूं आप ये जो मतलब एक सीरियस इशू को लेके सोशल ड्रामा भी आप बच्चों को दिखाएं तो उनको लगने लगा कि हर घर में इस वोड़ा कंट्रोल में टेलिविजिन व्यूइंग देना चाहिए वो स्ट्रिकली अपने कार्टून्स या अपने अनिमिल प्लैनेट या मतलब वो टाइप के शोस देखें तो उनके लिए बहतर है या फिर ऐसे शोस जो इतना टाइप का अग्रेशन या ये चीजे ना ये तो चोटी बात हुआ हुआ है ये तो छोटी बात हुआ हूंद। और यह मतलब कैसे हाथ उठा दिया तो यह मतलब सुसाइटी के लिए देखना और ओर इन्सान की परस्टनल जिम्मेदारी है जी हां, डेफिनिटली कर सकता है, और करता है, तो हमें उससे कैसे बचना है, अपने बच्चों को कैसे बचाना है उस चीज से, वह हर इंसान की परस्नल जिम्मेदारी है. Now, after FIR, what? कुछ प्रोजेक्ट हाथ में या कमिंग प्रोजेक्ट? See, right now FIR takes most of my time, क्योंकि 5 days a week show है और काफी quantity में shooting होती है, तो और कुछ करना तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, पर मैं अपनी तरफ से, अब वह होता है कि फिल्मे करना या कुछ करना महीने में इतने दिन बचते ही नहीं है कि आप एक लंप सम कोई और प्रोजेक्ट ले ले अगें अगें मेरा पहला समय जो पहले बाट मैं में पूछा था, फिल्मों के परती, क्या effort कं किये है या इतना ध्यान नहीं दिया है? नहीं पर हां, जन्यूनली मैं ध्यान दे नहीं पाया हूं, मैंने आखरी फिल्म इटी रेस नाम की, सैफ अली खान अनिल कपूर और अबस मस्तान की फिल्म थी, साउथ आफरिका में शूट की गई थी वो फिल्म, तो वो मेरी लास्ट फिल्म थी, मैंने डरना मना है, और फिल तो मैं अभी जब टेलिविशन कर रहा हूं और अच्छा काम कर रहा हूं, तो मैं इंजॉय कर रहा हूं अपने आपको, फिल्मों का मेरा यह है कि मैं पीछे दौड़ नहीं रहा हूं, मेरे अगर कुछ आता है, मैं बहुत जादा लोगों से रहा हूं उसमें क्या आपको लगता है कि उसकी वज़ा से सही में सेकंड ऑप्शन एक होना चाहिए हाथ में, डॉंट यू फिल देट, इपड़ वाट इस सेकंड ऑप्शन, मतलब मैं आज एफ आर नहीं करूंगा, तो आज एन एक्टर, ओफर तो चीजें होते लास्क्वेशन, लास् मुझे बहुत ब्लंट आंसर चाहिए, दो क्या कमजोरिया खुद में दिखी आपको, जो क्या आप इंप्रू करना चाहते हो, बर्सों से मैं चीजों को आसानी से भूलता नहीं हूँ, चाहे वो किसी प्रकार का, कोई अन्बन भी हो, तो जैसे होते हैं कि फर्गेव और फगेट, मेरे से फगेट होता नहीं है, मुझे बहुत टाइम लगता है किसी चीज को भूला देने के लिए, जो के मेरे साब से एक अच्छी मैं कोई तेडी बात या कोई चीज मैं मतलब दिल में मत रखो पर मेरे दिल में काफी रह जाती है, तो मैं वो पसंद नहीं करता हूँ, और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं इस चीज से थोड़ा निकलू, अदर्वाइज, एट लास्ट, एट लास्ट, क्या मैसेज है क्यों जाड़े दस बजे सब टीवी पर और उसके अलावा मैसेज है कि प्लीज आप खुश रहिए क्योंकि आप खुद खुश रहेंगे तो आप खुशी बांट पाएंगे और अगर आप खुशी बांट पाएं तो मतलब इससे बड़ी सक्सेस आपकी लाइफ में और कुछ हो न पुश रहे को मेड़ी सर्थे कोमेड लुकर तॉढ़ी ओर खुश रहे कोमेड़ी सक्र खुशी के स्क्रिप्ट सिवायन उपन कणू बदू बदू याचर एपुश मतलब जावी ऑनचर एंगर मुश्य आप खुशी सक्षर हुन स्वाने हसता राकना की कूजिशन फरी मैस प्रिच्छो नख्षरपी साझा था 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 तर्या सो बंगे व्टेश ठीजा था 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 धिन अन्यूर कर था था थी कि अ干ी है अबरू था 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 है दो था